अस्सलाम वालेकुम। तो जिस जिसने नम्स की रजिस्ट्रेशन करवाई हुई है, ये वीडियो आप सबके लिए आप सबके लिए वीडियो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। भला आपने टेस्ट देना है, नहीं देना, मूड है नहीं है, भला आपका Mdcat पास हुआ है, फेल हुआ है, कुछ भी हुआ है, ये वीडियो आप एक दफ़ा एंड तक लाजमी सुन लें, आपके बहुत पॉइंट्स क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि नम्स के टेस्ट के लिए कौन कौन एलिजिबल है टेस्ट देने के लिए, ठीक है। तो टेस्ट देने के लिए जिस जिसने रजिस्ट्रेशन करवाई हुई है, भला उसका Mdcat का टेस्ट पास या फेल है, वो टेस्ट में नम्स के टेस्ट में जाके बैठ सकता है, उसको अटैम्प्ट कर सकता है, सॉल्व कर सकता है। हाँ, नम्स की वेबसाइट पर ये ज़रूर मेंशन है कि एडमिशन सिर्फ उन्हीं को मिलेगा जिनके Mdcat में 65% मार्क्स होंगे, ठीक है। लेकिन फिर मैं आप लोगों को क्यों कह रहा हूँ कि आप सब लोग जिसका Mdcat फेल भी है वो भी ये टेस्ट लाजमी दें, इसकी वजह आपको अभी एक दो मिनट में अच्छी तरह समझ आ जाएगी, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये है कि जिसका Mdcat पास है, भला एक नंबर से ही पास है, उसको तो अपना पूरा जोर लगा के, पूरा अपनी जान लगा के नम्स की तैयारी करनी चाहिए और अच्छे से टेस्ट देना चाहिए। अब बात करते हैं जो फेल हो गए हैं उनको टेस्ट ये क्यों देना चाहिए। अच्छा, तो यहाँ पे दो कैटेगरीज है। एक तो वो कैटेगरी होगी जो अभी Mdcat में फ़ेल हुए हैं, मतलब किसी भी वजह से PMC की कोई गलती है, जो भी है, अभी आप जो फ़ेल हुए हैं लेकिन वो अब रिपीट करना चाह रहे हैं, एक साल और लगाना चाह रहे हैं, तो उनके लिए नम्स का टेस्ट बहुत अच्छा मौका है। आप लोगों की अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी और नेक्स्ट ईयर ये आपको नम्स का एक्सपीरियंस बहुत बहुत काम आएगा, ठीक है। तो आप लोगों ने अच्छे से तैयारी करके ये नम्स का टेस्ट लाजमी देना है। अब बात करते हैं दूसरे लोगों के जो वैसे ही फेल हुए हैं या उनका रिपीट करने का इरादा नहीं भी है, फिर भी उनको क्यों तैयारी करके नम्स का टेस्ट देना चाहिए। अब सीन कुछ ये है कि जो PMC का भी Mdcat हो रहा है ना, इसमें बहुत सी शिकायत आ रही हैं, बहुत सी इरेगुलरिटीज़ है, ठीक है। और कोर्ट में केसेस भी काफ़ी चल रहे हैं, अभी PMC पे हो चुके हैं काफ़ी केस। तो इट इज़ हाईली पॉसिबल कि आप लोगों का ये PMC का जो Mdcat है ये रिकंडक्ट हो जाए, या फिर अगर जो रॉन्ग कीज़ हैं वो फिर बाद में PMC कोर्ट में केस हार जाए और अपनी कीज़ ठीक कर ले और आप लोगों को जो जो आपके मार्क्स बनते हैं, असल मार्क्स बनते हैं, आपको वो मिल जाए, ठीक है। इट इज़ हाईली पॉसिबल. तो अभी आपके पास चांस है, क्योंकि अगर बाद में ऐसा हो जाता है और आपने नम्स भी अच्छी तरह से तैयारी करके नहीं दी होती तो आप फिर फंस जाओगे कि यार मैं पहले नम्स की तैयारी कर लेता है। अभी आपके पास चांस है, अभी आप नम्स तो अच्छे से तैयारी करके एक दफ़ा दो, क्योंकि अभी आप घर में फ़ारिग ही हो, अभी कुछ कर तो नहीं रहे ना आप, तो अभी आपके पास चांस है, आप अच्छी तरह से नम्स की तैयारी करो, ये आपको कहीं ना कहीं ज़रूर काम आएगी। अच्छा, इसके बाद बात करते हैं कि इसका मेरिट क्राइटेरिया क्या होगा नम्स का इस साल, वेटेज क्या होगी, Mdcat की क्या होगी और एफएससी की क्या और नम्स की क्या होगी। तो पिछले साल अगर 2020 की बात करें तो तब ये था कि Mdcat को वेटेज मिली थी 50%, नम्स के टेस्ट को वेटेज मिली थी 30% और बाकी 20% वेटेज दी गई थी एफएससी को। लेकिन अभी इस साल का मेरिट फार्मूला नम्स ने अनाउंस नहीं किया। इस साल ये ज़रूरी नहीं है कि 50% वेटेज Mdcat को दे, ऐसा भी हो सकता है कि 50% वेटेज आपके नम्स की टेस्ट को दे दे और बाकी जो 50% है वो आपकी एफएससी या मैट्रिक को एफएससी या मैट्रिक को डिवाइड करके वहाँ दे दे। ऐसा बिल्कुल पॉसिबल है कि इस दफ़ा नम इस दफ़ा Mdcat को वेटेज बिल्कुल ही ना दी जाए, क्यों, ठीक है। ये कोई रूल नहीं है कि नम्स ने 50% वेटेज देनी ही देनी है, सिर्फ रूल ये है कि आपका एन आपका जो Mdcat है वो पास होना चाहिए।
अब जिसके Mdcat में बुरे मार्क्स भी हैं उसके पास भी इक्वल चांस है नम्स में अच्छा स्कोर करने और एडमिशन लेने का, यानी आपके पास अभी बहुत अच्छा चांस है, आप इसको अच्छे से अवेल करो। अभी अभी नम्स ने अपना मेरिट फार्मूला डिसाइड नहीं किया और ना ही अनाउंस किया है। अच्छा, ये तो हो गई कुछ टेक्निकल बातें। अब आते हैं आपने तैयारी किस तरह करनी है, प्रिपरेशन किस तरह करनी है, पढ़ना किस तरह है, कौन सी बुक पढ़नी है और कहाँ से प्रैक्टिस करनी है, क्या क्या करना है, ठीक है। तो सबसे पहले बात ये है कि मैंने खुद नम्स का टेस्ट तीन दफ़ा दिया हुआ है। दो दो हज़ार उन्नीस में मैंने दो दफ़ा दिया था, वहाँ पे एक एक दफ़ा रिकंडक्ट हुआ था। दो हज़ार उन्नीस में क्या हुआ था कि वहाँ नम्स का जो टेस्ट पहली दफ़ा आया था ना, उसमें भी जैसे अभी Mdcat का टेस्ट हो रहा है ना कि एक एम सी क्यू उसकी चारों ऑप्शन सेम होती हैं या दो दो आंसर होते हैं, तो उस टेस्ट में भी ऐसी बहुत सी इरेगुलरिटीज़ थी। और फिर वो उस साल नम्स का टेस्ट दोबारा रिकंडक्ट हुआ था और फिर मैंने दोबारा दिया था, तब मेरे जब मैंने दोबारा दिया था तब मेरे वन एटी मार्क्स आए थे। फिर मैंने जब दो हज़ार बीस में मैंने नम्स का टेस्ट दिया उस उस वक्त भी मेरे वन एटी थे और ऑल ओवर द पाकिस्तान मेरी नाइन्थ पोजीशन थी, ठीक है। तो अब मैं बताता हूँ कि आपने किस तरह पढ़ना है, कौन सी बुक्स पढ़नी है। तो मेनली जो नम्स का टेस्ट आता है ना वो फेडरल की बुक से आता है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि हंड्रेड परसेंट फेडरल की बुक से ही आता है। लास्ट ईयर कुछ लाइंस कुछ लाइंस फिजिक्स के साइड बॉक्सेस जो है ना, पीटीबी के साइड बॉक्सेस वहाँ से भी आई हुई थी, कुछ सिंध के साइड बॉक्सेस वहाँ से भी आई हुई थी, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि हंड्रेड परसेंट फेडरल से ही आता है। आप लोगों ने जो अपने प्रोविंसेस की बुक पढ़ रहे हैं उनसे भी इन टच रहना है और साथ फेडरल की बुक तो लाजमी करनी ही करनी, क्योंकि एट्टी परसेंट आपका पेपर फेडरल की बुक से आना है, ठीक है। NUMS mainly federal book federal based ही बनाता है। और इसके अलावा आपने प्रैक्टिस कहाँ से करनी है, पास्ट पेपर कौन से कौन से करनी है। पास्ट पेपर सिर्फ आपने दो हज़ार बीस का जो नम्स का टेस्ट हुआ था और जो Mdcat हुआ था, सिर्फ ये दो पेपर आपने करने हैं पास्ट पेपर सॉल्व। इसके अलावा दो हज़ार उन्नीस और उससे पहले कोई भी पास्ट पेपर आपने सॉल्व नहीं करना। इसकी वजह यह है कि दो हज़ार उन्नीस और उससे पहले जो नम्स का टेस्ट टेस्ट होता था वो N T S national testing service वो कंडक्ट करती थी, ठीक है। दो हज़ार बीस में पहली दफ़ा नम्स ने अपना क्वेश्चन बैंक खुद बनाया था और ये दो हज़ार इक्कीस में भी नम्स अपना टेस्ट खुद ही कंडक्ट कर रहा है, ठीक है। तो आपने सिर्फ दो हज़ार बीस वाला जो टेस्ट हुआ था वो प्रैक्टिस करना है, उससे पहले जो एम सी क्यूज़ आए थे आपने वो प्रैक्टिस नहीं करने, ठीक हो गया। अच्छा, इसके अलावा एक चीज़ ये है कि नम्स के जो टेस्ट लास्ट ईयर था उसमें एम सी क्यूज़ का डिफ़िकल्टी लेवल क्या था। तो डिफ़िकल्टी लेवल अगर कहा जाए तो इतने ईजी नहीं थे, मॉडरेट ही थे। कुछ फेडरल की बुक से काफ़ी ज़्यादा एम सी क्यूज़ आए हुए थे। लास्ट ईयर में अगर अपनी बात करूँ ना तो मैंने सिर्फ लास्ट ईयर Mdcat के लिए तैयारी की थी, मैंने नम्स के लिए सिर्फ लास्ट एक वीक तैयारी की थी, वही वीक मैंने फेडरल की बुक खोली थी, उसके अलावा मैंने फेडरल की बुक भी नहीं खोली थी, तो फिर भी मेरे वन एटी मार्क्स आ गए थे। यानी अगर आपने Mdcat की तैयारी ही अच्छे से की हुई है ना तब भी आप नम्स में अच्छा स्कोर कर सकते हैं बगैर फेडरल की बुक्स पढ़े, ठीक है। लेकिन अगर आप फेडरल की बुक्स पढ़ लेते हैं तब आपके पास हाईली चांस है कि आपका एडमिशन भी सिक्योर हो जाएगा, ठीक है। तो अभी जिन लोगों ने तो Mdcat दे दी है उनके पास अभी काफ़ी डेज़ हैं, आप लोग अच्छे से फेडरल की बुक्स पढ़ सकते हो। लेकिन अभी जो Mdcat दे रहे हैं या जिनका लेट होगा MDCAT, तो आप अपने Mdcat की तैयारी ही इतनी अच्छी रखो कि आप उसी तैयारी की बेस पे ये दोनों टेस्ट दे सको। और ये ऐसा ही होता है, मैंने भी दो दफ़ा, मैंने मैंने तीन दफ़ा दिया हुआ है नम्स का टेस्ट और तीनों दफ़ा ही मैंने Mdcat की बेस पे दिया हुआ है। मैंने नम्स के लिए कोई स्पेशल से तैयारी नहीं की थी, ठीक है। तो जिनके पास तो टाइम है तैयारी करने का वो तो ज़रूर करें, लेकिन अगर जिनके पास नहीं है तो आप Mdcat की अच्छी तैयारी की बेस पे भी टेस्ट दे के अच्छे मार्क्स ले सकते हो। अच्छा, अब मुझे पता है कि आप में से बहुत से लोग नीचे कमेंट्स में ये पूछ रहे होंगे कि भाई अगर आपके नम्स में 180 मार्क्स थे, आपका अगर AMC में मेरिट बन गया था तो आप वहाँ क्यों नहीं गए, आपने किंग एडवर्ड को क्यों प्रेफर किया और हमें किसको प्रेफर करना चाहिए। तो अभी वीडियो का टॉपिक ये नहीं है, अभी वीडियो का टॉपिक सिर्फ ये था कि मैं आपको नम्स की थोड़ी गाइडेंस दे दूँ, आपको थोड़ा मोटिवेट कर दूँ। आप एक दफ़ा आराम से टेस्ट दे लें, जब आपका टेस्ट हो जाएगा तब हम इस पर डिटेल से डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। अभी के लिए वेरी बेस्ट ऑफ लक जिनका Mdcat रहता है, जिनका भी Mdcat नहीं हुआ वो Mdcat के लिए अच्छे से प्रिपेयर करें और बाकी लोग नम्स के लिए अच्छे से तैयारी करें। Wish you very best of luck, घबराना नहीं है, अच्छे से टेस्ट देना, इंशाल्लाह सब कुछ बेहतर होगा। Wish you very best of luck, अल्लाह हाफिज़।